नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे channel Urjaa the energy DivineLight में। आज चर्चा का विषय रहेगा केतु और बुध का कॉम्बिनेशन। अगर किसी व्यक्ति का मूलांक 7 और भाग्यांक 5 है तो इस व्यक्ति की लाइफ कैसी रहेगी, इसको कैरियर क्या बनाना चाहिए, क्या सर्विस या बिजनेस इसे करना चाहिए, लाइफ में क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं और उसके लिए इन्हें क्या उपाय करते रहना चाहिए, इस बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। सेवन फाइव का जो कॉम्बिनेशन होता है वो बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन नहीं होता, ठीक ठीक कॉम्बिनेशन इसे कह सकते हैं, ना ख़राब ना अच्छा, एवरेज कॉम्बिनेशन इसे माना गया है। केतु और बुध का कॉम्बिनेशन, ये जो व्यक्ति होते हैं इनकी पर्सनैलिटी वर्सेटाइल होती है। अगर बच्चों के साथ बैठेंगे तो बच्चों जैसे बात करेंगे, उनके साथ घुल मिल जाएंगे, और अगर ये बड़े लोगों के साथ बैठते हैं तो उनके साथ में इंटेलेक्चुअल हो जाएंगे और उन्हीं की तरह की बात करेंगे। मतलब कि जैसा माहौल होगा, जैसा देश वैसा वेश ये बना लेते हैं। हर माहौल में ढलने की क्षमता इनके अंदर होती है। ये सामने वाले को बातों से ही पहचान लेते हैं, मतलब कि इनका इंट्यूशन काफ़ी तेज़ होता है। ये सामने वाले का इंटेंशन, उसका जो पर्सनैलिटी है उसको बातों में ही पहचान लेंगे। काफ़ी धैर्यवान होते हैं और लाइफ में स्टेबिलिटी बनी रहती है। हालांकि इनकी जो यंग एज है या जवानी है उसमें इनको आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ता है। 35 प्लस होने के बाद जाकर के इनकी आर्थिक स्थिति सही होती है। ये कोई भी काम बिना विचारे नहीं करते हैं, बहुत सोच समझकर काफ़ी उस पर गहन विचार विमर्श करने के बाद कोई भी काम आगे बढ़ाते हैं। केतु गहन सोच, गहन विचार, गहनता का नंबर है, तो मूलांक केतु होने के कारण इनमें काफ़ी डेप्थ पाई जाती है। ये इनकी जो बातें होती हैं उसमें भी गहराई होती है। ये कोई भी काम करेंगे उसमें गहन सोच रखेंगे, अगर कोई संबंध निभाएंगे तो उसको भी बहुत ही सिंसियरली निभाएंगे, हल्के में ये कोई भी काम नहीं करते हैं। इनकी जो एक डेप्थ केतु का नंबर देता है वो हर विषय में हर जगह पर देखी जा सकती है। हल्केपन में ये किसी रिश्ते को नहीं निभाते हैं, लेकिन ये जो इनकी गहनता होती है, डेप्थ होती है, डीपनेस होती है, वो इनके फेस से प्रकट नहीं होती है। चेहरे से आपको चंचल नज़र आ सकते हैं।
इनकी मैरिड लाइफ जो होती है वो ठीक ठीक चलती है, बहुत ज़्यादा कोई डिस्टर्बेंस इनकी मैरिड लाइफ में नहीं आते हैं। हालाँकि ये बात अलग है कि ये कहीं ना कहीं दूसरी जगह भी अटैच रहते हैं काफ़ी समय तक के लिए। ये बात घर वालों को, इनकी स्पाउस को पता चले या ना चले, लेकिन ये कहीं ना कहीं मानसिक रूप से किसी अन्य से जुड़े हुए रह सकते हैं। ये अपने परिवार को, अपने पेरेंट्स को बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, उनकी बहुत केयर करते हैं और वह इनकी प्रायोरिटी में रहते हैं। ये सभी के बारे में बहुत सोचते हैं, परिवार की भी केयर करते हैं, सोसाइटी के नियम कायदों पर भी चलते हैं और परिवार में इनको एक ओहदा, उच्च ओहदा कहना चाहिए, प्राप्त होता है। इनका एक दबदबा रहता है, अगर ये कुछ घर में कहते हैं तो इनकी बात को माना जाता है। अब क्योंकि कॉम्बिनेशन बुध और केतु का है तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा इनके साथ में भ्रम की स्थिति बनी रहती है। ये जितनी मेहनत करते हैं उतना इनको फल नहीं मिल पाता है। हालाँकि लास्ट समय तक ये सोचते रहते हैं कि इनको जितना इन्होंने किया है मेहनत, उसका फल मिलेगा और वो इनको नहीं मिल पाता है। ये अपनी लाइफ में सफलता स्वयं प्राप्त करते हैं, अपने दम पर ही ये बहुत कुछ प्राप्त कर लेते हैं। इनकी शादी जल्दी ही हो जाती है, शादी में डिले नहीं होता है। इनकी लाइफ में जो प्रॉब्लम्स रह सकती हैं वो स्वास्थ्य संबंधी हो सकती हैं। स्वास्थ्य की समस्याएँ इनके आगे अक्सर ही आती रहेंगी। सिर में दर्द रहना, गैस बनना, हार्ट अटैक, बीपी की प्रॉब्लम्स, इस तरह की समस्याएँ इनके साथ लगी ही रहेंगी। वैसे इनकी लाइफ स्मूथ रहेगी, लेकिन हेल्थ वाइज ये परेशान रहेंगे। इनको जो कैरियर है वो कहाँ बनाना चाहिए, तो कैरियर के लिए ये सोलर प्लांट का काम कर सकते हैं। एग्रीकल्चर से संबंधित कार्य अगर ये करते हैं तो उसमें भी काफ़ी सफलता मिलने के चांसेस हैं। अगर चार्ट में नौ नंबर सही है तो ये बहुत अच्छे सर्जन हो सकते हैं, वेटनरी डॉक्टर हो सकते हैं, या फिर ये जेम्स का काम करते हैं तो वहाँ पर भी सफलता इनको मिलेगी ही। अगर स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड कोई भी काम करते हैं, एस्ट्रोलॉजी से संबंधित कोई कार्य करते हैं तो वहाँ पर भी इनको सफलता मिलने के बहुत चांसेस हैं, क्योंकि केतु जो है वो शोध का विषय नंबर है, शोध का जो गहनता का नंबर है वो केतु है। तो ये इस तरीके का कोई भी काम कर सकते हैं। अब हम अगर बात करें तो जब कॉम्बिनेशन सेवन और फाइव का होता है तो बहुत चांसेस होते हैं कि इनकी कुंडली में मून खराब हो रहा हो। इनका चंद्रमा खराब अक्सर ही कुंडली में पाया जाता है, तो इन्हें अपना सूर्य और चंद्र को सही रखना चाहिए। अगर सूर्य और चंद्र सही रहेगा तो इनकी लाइफ काफ़ी स्मूथ रहेगी। सूर्य चंद्र को सही रखने के काफ़ी सारे उपाय मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, और सबसे सरल और अच्छा उपाय है चंद्र को सही रखने का कि आप शिव जी का जलाभिषेक करते रहें, सोमवार का व्रत रखें और माँ को हमेशा प्रसन्न रखें, उनकी सेवा करें।
सूर्य को सही रखने के लिए आप पिता की सेवा करें, पिता की आज्ञा का पालन करें, उन्हें खुश रखें और सूर्य को अर्घ्य दें। तो ये छोटे छोटे उपाय करके आप अपनी लाइफ को स्मूथली आगे बढ़ा सकते हैं, सफलता आपको मिलेगी ही मिलेगी। हाँ, ये अलग बात है कि आपका जो यंग एज है, यूथ एज में आप थोड़ी सी प्रॉब्लम्स में रहेंगे। आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। जुड़े रहिए हमारे channel Urjaa the energy DivineLight से। आपके सहयोग, आपके प्यार और आशीर्वाद के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट विषय के साथ फिर मिलते हैं। नमस्कार।